नमस्कार दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। यहां पर आपके लिए 100 lucent gk के क्वेश्चन लेकर आए हैं। दोस्तों 100 में से केवल करने हैं 50 सही, आधे क्वेश्चन सही करके दिखाइए यदि आपकी तैयारी अच्छी चल रही है। दोस्तों इन क्वेश्चनों के लिए प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके लिए मेहनत करके लाए हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए। सुपर फास्ट स्पीड में एक क्वेश्चन होंगे, देखते हैं आधे प्रश्न कौन-कौन सही कर पाता है। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहला क्वेश्चन देखिए, मेट्टूर बांध किस नदी पर बना हुआ है? तो मेट्टूर बांध यहां पर सही आंसर हो जाएगा, यह बना है कावेरी नदी पर। ऑप्शन नंबर बी कावेरी नदी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। अर्धरात्रि का सूर्य प्र-, प्र-, प्रक्रिया निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में दृष्टिगोचर हो सकती है? तो आधी रात्रि का सूर्य ये आपको दिखेगा उत्तरी ध्रुवीय क्षेत्र एवं दक्षिणी ध्रुवीय क्षेत्र में। ऑप्शन नंबर यहां पर सी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। कौन सी नदी उड़ीसा में डेल्टा बनाती है? तो उड़ीसा में डेल्टा बनाती है आपकी Mahanadi. Option number A Mahanadi यहां पर प्रश्न के लिए राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किसे एशियाई शेरों का घर कहा जाता है? एशियाई सिंहों का घर या शेरों का घर गिर राष्ट्रीय उद्यान को कहा जाता है। कमेंट करके बताइए गिर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में पड़ता है। ऑपरेशन फ्लड निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ऑपरेशन फ्लड ये आपका संबंधित है, सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नगरों में दूध की उपलब्धता और को उन, और उन्नत करना, ऑप्शन नंबर डी। माता टीला बहुउद्देशीय परियोजना निम्न राज्य में स्थित है। तो माता टीला स्थित है आपकी उत्तर प्रदेश में। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसका सुमेल नहीं है? तो यहां पर जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से आपका भील मध्य प्रदेश बिल्कुल सही है, भोटिया उत्तरांचल सही है, टोडा तमिलनाडु, डो-, टोडा झारखंड ये गलत है। टोडा कहां पर है? तमिलनाडु में, देखिए सबसे नीचे डी में लिखा हुआ है। कौन सा अभ्यारण्य विश्व धरोहर घोषित किया गया है? तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से केवलादेव अभ्यारण्य इसको विश्व धरोहर घोषित किया गया है। Option number C right answer है। हिडकल नदी घाटी परियोजना से लाभान्वित होने वाला राज्य कौन सा है? तो हिडकल नदी घाटी से महाराष्ट्र लाभान्वित है। Option number A Maharashtra right answer है। सर क्रीक रेखा कहाँ स्थित है? तो सर क्रीक रेखा स्थित है आपकी कच्छ के रण में। ऑप्शन नंबर ए कच्छ के रण में यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्रशांति सागर कहाँ स्थित है? तो प्रशांति सागर ये स्थित है आपका चंद्रमा पर। ऑप्शन नंबर सी चंद्रमा यहाँ पर राइट आंसर है। चंद्रमा पर पहुंचने वाला प्रथम मनुष्य सहित यान कौन सा था? तो मनुष्य के साथ पहुंचा था आपका Apollo two. Option number C Apollo two right answer है। मन्नार की खाड़ी कहाँ स्थित है? तो मन्नार की खाड़ी स्थित है आपकी तमिलनाडु के पूर्व में। ऑप्शन नंबर बी तमिलनाडु के पूर्व में राइट आंसर है। निम्न में से गंगा की कौन सी सहायक नदी उत्तर की ओर नहीं बहती? तो गंगा की सहायक नदी सोन है, ये उत्तर की ओर नहीं बहती है। ऑप्शन नंबर सी सोन नदी राइट आंसर हो जाएगा। सोन नदी किस राज्य में से निकलती है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। <clears throat> एसबेटस इनमें से क्या है? तो एसबेटस एक रेशायुक्त खनिज है। ऑप्शन नंबर बी रेशायुक्त खनिज <clears throat> प्रश्न के लिए राइट आंसर है।
देश के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में व्यापक स्तर पर बांसों की उपज के क्या परिणाम निकला था? तो बांसों की उपज का परिणाम निकला था, वर्षा में वृद्धि हुई थी। ऑप्शन नंबर बी, वर्षा में वृद्धि होना राइट आंसर हो जाएगा। वायुमंडल के किस भाग से रेडियो तरंगे परावर्तित होती हैं? तो रेडियो तरंगे आयन मंडल से परावर्तित होती हैं। ऑप्शन नंबर सी, आयन मंडल राइट आंसर है। हिमालय की सर्वोच्च चोटी एवरेस्ट की खोज सर एवरेस्ट ने की थी, वह पेशे से क्या थे? तो सर एवरेस्ट पेशे से एक सर्वेक्षक थे। ऑप्शन नंबर ए सर्वेक्षक थे ये। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है। भारत का कौन सा राज्य सेब का सर्वाधिक उत्पादन करता है? तो सेब का सर्वाधिक उत्पादन हिमाचल प्रदेश में होता है। Option number D Himachal Pradesh right answer है। भारत की जनसंख्या विश्व जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? तो भारत की जनसंख्या विश्व की जनसंख्या का सोलह दशमलव सात प्रतिशत है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। हवाई द्वीप की खोज किसने की थी? तो हवाई द्वीप की खोज की थी जेम्स कुक ने। Option number B James Cook प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। तारों के टिमटिमाने का आंशिक कारण क्या है? तो तारे टिमटिमाते हैं क्योंकि वायुमंडल में अपवर्तन द्वारा। Option number B right answer हो जाएगा। अपवर्तन का सिद्धांत होता है। आंतरिक ग्रह किसे कहा जाता है? तो आंतरिक ग्रह कहा जाता है सूर्य के निकट के चार ग्रहों को, उनको कहा जाता है आंतरिक ग्रह। Option number B right answer है। सूर्य के चारों ओर दीर्घवृत्तीय पथ पर चक्कर लगाती पृथ्वी का औसत वेग कितना होता है? तो पृथ्वी का औसत वेग होगा आपका उनतीस दशमलव आठ किलोमीटर प्रति सेकंड। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। इरोस क्या है? तो इरोस जो है ये एक क्षुद्र ग्रह है। ऑप्शन नंबर बी क्षुद्र ग्रह राइट आंसर है। सूर्य के सबसे नजदीक का ग्रह कौन सा है इनमें से? तो सूर्य के सबसे नजदीक है बुध ग्रह। ऑप्शन नंबर ए बुध ग्रह राइट आंसर है। भारत के गंगा के मैदान इंडो गंगेटिक में पाई जाने वाली नई जलोढ़ मिट्टी किस नाम से जानी जाती है? तो गंगा के मैदान में जो नई जलोढ़ मिट्टी है वो आपकी पाई जाती है, सही आंसर हो जाएगा खादर, उसको कहते हैं खादर मिट्टी। ऑप्शन नंबर सी खादर मिट्टी राइट आंसर है। सबसे चमकीला तारा कौन सा है? तो सबसे चमकीला तारा आपका साइरस है। Option number A Sirius right answer है। सूर्य का निकटतम ग्रह कौन सा है? तो सूर्य का सबसे निकटतम ग्रह है आपका बुध। ऑप्शन नंबर सी बुध ग्रह राइट आंसर हो जाएगा। चीन की मुद्रा इनमें से क्या है? तो चीन की मुद्रा है yuan. Option number B yuan right answer हो जाएगा। लेपचा निम्नलिखित में से किस राज्य के सबसे प्राचीन निवासी हैं? तो लेपचा निवासी हैं आपके सिक्किम के। ऑप्शन नंबर बी सिक्किम यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। लोकटक झील किस राज्य में स्थित है? तो लोकटक झील आपकी मणिपुर में स्थित है। Option number D Manipur right answer है। मध्य प्रदेश में पचमढ़ी रिजॉर्ट किस पर्वतमाला में स्थित है? तो पचमढ़ी आपका हिल स्टेशन ये स्थित है सतपुड़ा पर्वतमाला में। ऑप्शन नंबर ए सतपुड़ा पर्वतमाला राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय नदी पूर्व से पश्चिम की ओर बहती है? तो पूर्व से पश्चिम की ओर कावेरी नदी बहती है। ऑप्शन नंबर बी कावेरी नदी राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय जलवायु किस प्रकार की जलवायु कहलाती है? तो जो भारतीय जलवायु है ये उपोष्ण कटिबंधीय प्रकार की जलवायु कहलाती है। ऑप्शन नंबर डी उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र हंसवर हंसावार की सबसे बड़ा प्रजनन स्थल है? तो हंसावार का सबसे बड़ा प्रजनन स्थल जो है वो है आपका कच्छ का रण।
ऑप्शन नंबर एक अक्षकरण राइट आंसर है। संयुक्ता पाणीग्रही किस शास्त्रीय नृत्य शैली की पुरोधा हैं? तो संयुक्ता पारी पाणीग्रही ये हैं आपकी कथक, माफ कीजिएगा उड़ीसी की। Option number D Odissi right answer हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। भूकंप की तीव्रता तथा उत्पत्ति को रिकॉर्ड करने के लिए प्रयुक्त होने वाला यंत्र कौन सा है? तो तीव्रता और उत्पत्ति को रिकॉर्ड करते हैं सीस्मोग्राफ से। ऑप्शन नंबर ए सीस्मोग्राफ प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, रबड़ के उत्पादन में अग्रणी देश कौन सा है? तो रबड़ होती है आपकी थाईलैंड में। ऑप्शन नंबर बी थाईलैंड प्रश्न के लिए राइट आंसर है। भारत का वह एकमात्र राज्य जो केसर का उत्पादन करता है, तो एकमात्र राज्य जो केसर का उत्पादन करता है वो है Jammu Kashmir. Option number A Jammu Kashmir right answer है। निम्नलिखित में से कौन उड़ीसी नृत्य शैली की नृत्यांगना नहीं है? तो उड़ीसी नृत्य शैली की नृत्यांगना यामिनी कृष्णमूर्ति नहीं है, बाकी सभी हैं। संयुक्ता पाणीग्रही, सोनल मानसिंह और माधवी मुदगल। यामिनी कृष्णमूर्ति नृत्यांगना है लेकिन ये उड़ीसी की नहीं है। एवरेस्ट पर्वत पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो एवरेस्ट पर्वत पर चढ़ने वाली सबसे पहली भारतीय महिला थी Bachendri Pal. Option number D Bachendri Pal right answer है। निम्नलिखित में से कौन सी विश्व में सबसे लंबी सिंचाई नहर है? तो विश्व की सबसे लंबी सिंचाई नहर है इंदिरा गांधी नहर। ऑप्शन नंबर सी इंदिरा गांधी नहर राइट आंसर हो जाएगा। भूकंपीय तरंगों के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है, तो भूकंपीय तरंगों के व्यवहार का अध्ययन ये सीस्मोग्राफ द्वारा किया जाता है। Option number A right answer है। भारत में गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो सबसे ज्यादा गेहूं होता है उत्तर प्रदेश में, गन्ना भी उत्तर प्रदेश में ज्यादा होता है, गेहूं भी। Option number A Uttar Pradesh right answer है। दिन व रात होने का कारण क्या है? तो दिन व रात होने का कारण है पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन। ऑप्शन नंबर ए पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन राइट आंसर हो जाएगा। भारत में ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? तो भारत में ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत है आपका तापीय ऊर्जा। ऑप्शन नंबर सी तापीय ऊर्जा प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। भारत में इलायची का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? तो इलायची सबसे ज्यादा होती है केरल में। ऑप्शन नंबर ए केरल प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। नदियों में नदियों के अपरदन से सबसे अधिक प्रभावित राज्य कौन सा है? तो नदियों के अपरदन से सबसे ज्यादा प्रभावित राज्य है आपका Assam. Option number B Assam प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। खारे नमकीन जल में निम्नलिखित में से कौन सा पेड़ उग सकता है? तो खारे नमकीन जल में आपका मैंग्रोव पेड़ उग सकता है। Option number C right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, धार्मिक आधार पर किस नदी को अपवित्र माना जाता है? तो धार्मिक आधार पर कर्मनाशा नदी को अपवित्र माना जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर है। जनसंख्या की दृष्टि से बिहार का भारत में कौन सा स्थान है? तो जनसंख्या की दृष्टि से बिहार का भारत में स्थान है तीसरा। ऑप्शन नंबर बी तीसरा राइट आंसर हो जाएगा। गंगा में बाढ़ की समस्या किस कारण से उत्पन्न होती है? तो गंगा में बाढ़ की समस्या अंदर ढाल कम होने के कारण जो है स्थिति उत्पन्न होती है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास विषुवतीय व्यास से कितना कम होता है? तो ध्रुवीय व्यास विषुवतीय व्यास से तैतालीस किलोमीटर कम होता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर है। विश्व में सबसे अधिक कॉफी उत्पादक देश कौन सा है? तो सबसे ज्यादा कॉफी होती है आपकी ब्राजील में। ऑप्शन नंबर डी ब्राजील यहाँ पर प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। दो विशाल भूभाग को जोड़ने वाली भूमि की छोटी पट्टी क्या कहलाती है? तो वो छोटी पट्टी को भूसंधि कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए भूसंधि प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। पृथ्वी के वायुमंडल में कौन सी गैस विपुल मात्रा में या पर्याप्त मात्रा में है? तो सबसे ज्यादा आपकी है nitrogen. Option number A nitrogen प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। रिएक्टर रिक्टर स्केल किसकी तीव्रता मापने के लिए होता है? तो रिक्टर स्केल होता है भूकंप की तीव्रता मापने के लिए, ऑप्शन नंबर बी भूकंप प्रश्न के लिए राइट आंसर है। समुद्र पृथ्वी के पृष्ठ के लगभग कितना प्रतिशत भाग को घेरे हुए है? तो समुद्र कितना है? लगभग सत्तर या इकहत्तर प्रतिशत। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है? तो मूंगफली सबसे ज्यादा होती है गुजरात में। Option number B Gujarat right answer है। बोफोर्ट मापक्रम किसे मापने के लिए यूज होता है? तो बोफोर्ट ये होता है आपकी हवा की गति को मापने के लिए। ऑप्शन नंबर ए हवा की गति को मापने के लिए प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। सोयाबीन का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? तो सोया प्रदेश भी कहा जाता है उसको, हृदय प्रदेश भी कहा जाता है, Madhya Pradesh. Option number B यहां पर राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य विश्व धरोहर घोषित किया गया है? तो विश्व धरोहर यहां पर जो ऑप्शन दिए गए हैं प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा आपका Keoladeo. Option number B Keoladeo प्रश्न के लिए राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सी विश्व में सबसे लंबी सिंचाई नहर है? तो विश्व की सबसे लंबी सिंचाई नहर है आपकी इंदिरा गांधी नहर। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। भूकंपीय तरंगों के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है तो इसको नापा जाता है सीस्मोग्राफ द्वारा। ऑप्शन नंबर ए सीस्मोग्राफ प्रश्न के लिए राइट आंसर है। भारतीय स्थानीय समय आधारित होता है तो भारतीय स्थानीय समय ये साढ़े बयासी डिग्री पूर्व देशांतर, ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। भारत में गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो गेहूं सबसे ज्यादा होता है आपका उत्तर प्रदेश में। गन्ना भी उत्तर प्रदेश में बहुत ज्यादा होता है। Option number A Uttar Pradesh प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। भारत का वह एकमात्र राज्य जो केसर का उत्पादन करता है, तो केसर होता है जम्मू कश्मीर में, एकमात्र राज्य है जम्मू कश्मीर जहां पर केसर कॉमर्शियल तौर पर उत्पादित किया जाता है बेचने के लिए। रबड़ के उत्पादन में अग्रणी देश कौन सा है? तो रबड़ के उत्पादन में थाईलैंड अग्रणी देश है। ऑप्शन नंबर बी थाईलैंड यहां पर प्रश्न के लिए राइट आंसर है। कुद्रेमुख स्थित है, तो कुद्रेमुख ये आपकी कर्नाटक में स्थित है। Option number C Kudremukh Karnataka right answer है। नाथुला दर्रा निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो नाथुला दर्रा आपका स्थित है सिक्किम राज्य में। ऑप्शन नंबर बी सिक्किम राज्य राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किस खनिज के लिए भारत आत्मनिर्भर नहीं है? तो भारत इसमें से तांबा के लिए आत्मनिर्भर नहीं है। ऑप्शन नंबर डी तांबा यहां पर प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। भारत में निम्नलिखित में से कौन सी नदी पश्चिमी घाट से शुरू नहीं होती?
नहीं होती पूछा गया है। तो यहाँ पर देखिए महानदी जो है ये पश्चिमी घाट से शुरू नहीं होती, बाकी गोदावरी, कृष्णा और कावेरी पश्चिमी घाट की नदियाँ शुरू होती हैं। ओणम उत्सव मनाया जाता है, ओणम मनाया जाता है आपका केरल में। ऑप्शन नंबर बी केरल प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। दिन व रात होने का कारण क्या है? तो दिन व रात होते हैं पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन से। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। पृथ्वी पर ऋतुएँ होने का कारण क्या है? तो पृथ्वी पर ऋतुएँ होने का कारण है आपका पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर परिक्रमण करना और अपनी धुरी पर झुकाव। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही आंसर है। यदि दो स्थानों के बीच समय के अंतराल दो घंटे बीस मिनट का है तो देशांतर में कितना अंतर होगा? तो समय में यदि दो घंटे बीस मिनट का अंतर है तो देशांतर में पैंतीस डिग्री का अंतर कहलाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें आपसे पूछा गया है गोदावरी नदी कहाँ से होकर बहती है? तो गोदावरी नदी बहती है महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश से होकर। Option number A Maharashtra Andhra Pradesh सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस राज्य में प्रत्यावर्ती मानसून का अधिक प्रभाव है? तो प्रत्यावर्ती मानसून का अधिक प्रभाव है आपका हिम ये क्या बोलते हैं, Tamil Nadu. Option number C Tamil Nadu प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, संघ शासित प्रदेश दादर एवं नगर हवेली भारत में निम्नलिखित में से किन राज्यों के बीच स्थित है? तो दादर नगर हवेली गुजरात और महाराष्ट्र के बीच में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी Gujarat Maharashtra right answer है। घाना पक्षी अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में है? तो घाना पक्षी अभ्यारण्य है आपका राजस्थान में। Option number B Rajasthan right answer है। भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य कौन सा है? तो चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य आपका Karnataka. Option number C Karnataka प्रश्न के लिए राइट आंसर है। सरदार सरोवर बाँध परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो सरदार सरोवर बाँध परियोजना ये गुजरात राज्य में स्थित है। Option number C Gujarat right answer है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य गैर सहतूत रेशम उत्पादित करता है? तो गैर शहतूत रेशम उड़ीसा उत्पादन करता है। Option number A Orissa right answer हो जाएगा। भारत में यूरेनियम खदान कहाँ पर स्थित है? तो भारत की यूरेनियम खदान जादूगोंडा में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर प्रश्न के लिए राइट आंसर है। भारत के पूर्वी तट में प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है? तो विशाखापट्टनम पूर्वी तट का एक प्राकृतिक बंदरगाह है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर है। निम्नलिखित में से सरयू नदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? तो सरयू नदी के तट पर अयोध्या स्थित है। Option number C Ayodhya right answer है। वायु में सापेक्षिक आर्द्रता मापने हेतु उपयुक्त उपकरण कौन सा है? तो सापेक्ष आपेक्षिक आर्द्रता हाइग्रोमीटर से मापते हैं। ऑप्शन नंबर ए हाइग्रोमीटर प्रश्न के लिए राइट आंसर है। पृथ्वी की सतह से नीचे द्रवीभूत शैल क्या कहलाता है? तो द्रवीभूत शैल पृथ्वी की सतह से नीचे उसको शैल मूल या मैग्मा कहा जाता है। Option number D right answer है।
विजय घाट डैश नदी के किनारे स्थित है, तो विजय घाट स्थित है, जल्दी जल्दी करते हैं, यमुना नदी के किनारे, ऑप्शन नंबर बी यमुना नदी राइट आंसर है। चिपको आंदोलन आरंभ करने वाले व्यक्ति कौन थे? तो चिपको आंदोलन आरंभ किया था एस एल बहुगुणा जी ने, option number Sundarlal Bahuguna, option number B right answer है। हरित क्रांति की सफलता से संबंधित वैज्ञानिक कौन से हैं? तो हरित क्रांति की सफलता से संबंधित वैज्ञानिक Norman Borlaug, option number C सही आंसर हो जाएगा। नियाग्रा जलप्रपात कहाँ स्थित है? तो नियाग्रा जलप्रपात यूएसए में स्थित है, option number D USA right answer है। निम्नलिखित में से कौन सा सूर्य का प्राकृतिक स्रोत नहीं है? तो ऊर्जा का प्राकृतिक स्रोत नहीं है, तो ऊर्जा का आपका प्राकृतिक स्रोत है, देखिए लकड़ी है, कोयला है और सूर्य है। विद्युत प्राकृतिक स्रोत नहीं है, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। सबसे लंबी तटीय रेखा वाला राज्य कौन सा है? तो सबसे लंबी तटीय रेखा है आपकी गुजरात राज्य की, ऑप्शन नंबर ए गुजरात राज्य सही आंसर है। सबसे छोटी किसकी है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। अलमाटी बांध किस नदी पर स्थित है? तो अलमाटी बांध स्थित है आपका कृष्णा नदी पर, ऑप्शन नंबर सी कृष्णा नदी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। विश्वेश्वरैया नहर है, तो विश्वेश्वरैया नहर ये कावेरी नदी के दाईं और ओर निकलती नहर, निकली नहर है, ऑप्शन नंबर बी कावेरी नदी के दाईं ओर से निकली नहर है। महात्मा गांधी जल विद्युत उत्पादन प्लांट कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है आपका जोग प्रपात में, ऑप्शन नंबर ए जोग प्रपात प्रश्न के लिए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, को, आ, कोकक गोकक जलप्रपात कहाँ है? तो गोकक जलप्रपात है ये आपका बेलगांव में, ऑप्शन नंबर बी बेलगांव में है गोकक जलप्रपात। बांदीपुर वन्य जीव अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस जिले में है? तो बांदीपुर है आपका मैसूर में, option number B Mysore right answer है। पोर्ट ब्लेयर कहाँ स्थित है? तो पोर्ट ब्लेयर स्थित है ये आपका ऑप्शन नंबर दक्षिणी अंडमान निकोबार अंड, अंडमान में, ऑप्शन नंबर बी दक्षिणी अंडमान राइट आंसर है। अंतरराष्ट्रीय दिनांक रेखा कहाँ से होकर गुजरती है? अंतरराष्ट्रीय दिनांक रेखा 180 डिग्री ग्रीनविच से गुजरती है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। जापान की मुद्रा क्या है? तो जापान की मुद्रा येन, ऑप्शन नंबर सी येन सही आंसर है। और ये आज का आखिरी क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एकमात्र तारा है? तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए उसमें से सूर्य एकमात्र तारा है, आपको पता ही होगा। आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन है, वायु दबाव बनाती है कहां पर? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, वायु कहां पर दबाव बनाती है। दो ऑप्शन दे रहा हूं, एक तो केवल ऊपर की ओर और सभी दिशाओं में। इनमें से कोई एक आंसर सही है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपने ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।